दोस्तों, आज हम intermediate exam का solidgeometry देखने वाले हैं। ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन टू आता है जो हमें सॉल्व करना मैंडेटरी होता है। Question, draw the planandelevation of a cube standing vertically on its base with its equal length and breadth of a 5 semi and height 5 centimetre. ज्यांची लांबी व रुंदी सारखी म्हणजेच पाच सेंटीमीटर, उंची पाच सेंटीमीटर अशा चौरसाकृती घनाचा अनुविक्षेप म्हणजे प्लॅन अँड उदविक्षेप म्हणजे एलिव्हेशन काढणे। सबसे पहले जो स्क्वायर हमें बनाना है उसका थ्री डी डायग्राम हमें यहाँ पर बनाना है। अब एलिवेशंस बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें फाइव सेंटीमीटर का यहाँ पर लाइन बनाना है, फिर वहाँ पर प्रोटेक्टर रखकर हमें नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना है और ये एंगल बनाने के बाद वहाँ पर जो पॉइंट आएंगे उनको जब हम जोड़ते हैं उन लाइन को भी थोड़ा हमें एक्सटेंड करके लेना है और यहाँ पर ये फिर से फाइव फाइव सेंटीमीटर पे हमने मार्क कर दिया। अब आए हुए दोनों पॉइंट को जोड़ना है, फिर राउंडर में एक कन्वीनियंट डिस्टेंस लेकर जो दो पॉइंट आए हुए थे वहाँ से ही ऊपर की तरफ मार्क करना है और वो जो दो पॉइंट आते हैं वहाँ पर एक लाइन हमें ड्रॉ करनी है। अब स्क्वायर का जो पॉइंट है, जो कॉर्नर है, वहाँ से डिस्टेंस लेके हमें दोनों बाजू से आर्क बनाने हैं। अब ये जो आर्क है तो ये तय करता है कि जैसे मानो नीचे का स्क्वायर का जो भी डिस्टेंस है वो सेम डिस्टेंस हम वहाँ पर डायग्राम के माध्यम से यहाँ पर बना रहे हैं। अब यहाँ पर ये जो पॉइंट है, अभी हम यहाँ पर हमें कितने पॉइंट मिले हैं, चार पॉइंट मिले हैं। तो ये लाइन पे जो चार पॉइंट है यहाँ पर इसके ऊपर हमें बनाने हैं परपेंडिकुलर, और इससे पहले हमने सीखा है how to draw the perpendicular, तो वही सेम प्रोसेस यहाँ पर हमें यूज़ करना है।
अभी यहाँ पर जो पॉइंट आए हैं हमें राउंडर से ऊपर की तरफ आर्क बनाने हैं, जिससे हमें परपेंडिकुलर बनाने के लिए पॉइंट्स मिल जाएंगे। अब इन पॉइंट्स को हमें जोड़ना है। मराठीत याला आपण दिलेल्या बिंदूतून लंब बनवणे असं म्हणतो। अब यहाँ पर ये जो स्क्वायर है, ये स्क्वायर का जो डिस्टेंस है, हाइट है, वो हाइट सेम है, वही डिस्टेंस लेके हमने यहाँ पर आर्क बनाया। अब इन्हें हमें जो पॉइंट है इन्हें जोड़ना है और इस तरह ये जोड़ने के बाद यहाँ पर डायग्राम रेडी हो जाता है। अब यहाँ पर हमें इसे हर जगह पे प्रॉपरली नेमिंग करना है। तो नेम ये प्रेजेंटेशन जो है अपने डायग्राम का ये ज़्यादा अच्छा बनाने का काम करता है और इसलिए फिनिशिंग के साथ अच्छे तरीके से ये सब राइट डाउन करना बहुत ही ज़रूरी है। अब जो जो एलिवेशंस हमने बनाए हैं उनको वही प्रॉपरली नाम हमें देना है, जैसे कि प्लान, अ, फ्रॉम अबव, देन यहाँ पर elevation, front elevation, then side elevation, और ये सब लिखने के बाद हमारा ये जो डायग्राम, ये डायग्राम तैयार हो गया। अगला question, draw the plan and elevation of a cylinder standing vertically on its base with the diameter of its base 4 centimeter and height of 6 centimeter. ज्याचा व्यास 4 सेमी आणि उंची 6 सेमी आहे अशा दंडगोलाकृतीचा अनुविक्षेप म्हणजे प्लॅन अँड उद्विक्षेप म्हणजे एलिव्हेशन काढा। अब सबसे पहले हमें जो Drawing बनाना है उसका एक रफ डायग्राम हमें यहाँ पर बनाना है थ्री डी डायमेंशन में, जिससे हमें उसके एलिवेशंस का अंदाज़ा आ जाए। अब हमें सबसे पहले बेस बनाना है, उसका जो डिस्टेंस है यहाँ पर 4 सेंटीमीटर हमने लिया, फिर प्रोटेक्टर से 90 डिग्री का एंगल बना के हमेशा की तरह लाइन हमें ऊपर की तरफ थोड़ी आगे ज़्यादा लेके जानी है। अब फिर से फोर फोर सेंटीमीटर पे हम यहाँ पर पॉइंट बना रहे हैं, इन दोनों पॉइंट को जोड़ना है अब हमें जो सर्कल आना चाहिए, इसके लिए दोनों जो कॉर्नर है आमने सामने के, अगर हम जोड़ते हैं, उसके डायगनल्स हम यहाँ पर तैयार करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमें यहाँ पर सेंटर मिल जाता है, जिससे उसकी जो वन साइड है वहाँ तक का डिस्टेंस और सेंटर तक का डिस्टेंस अगर हम लेते हैं और यहाँ पर अगर हम सर्कल बनाते हैं तो ये सर्कल चार बाजुओं को टच करेगा। तो इस तरह ये cylinder का ऊपरी पार्ट जिसे हम लोग प्लान कहते हैं, ये प्लान तैयार हो जाएगा। अब स्क्वायर के जो दोनों पॉइंट्स थे वहाँ पर हम ऊपर की तरफ आर्क बनाया। अब इसे लाइन बनाते हुए ये लाइन पूरी आगे तक उसे एक्सटेंड करनी है। अब वहाँ से जैसे हमने पहले भी परपेंडिकुलर बनाए थे, सिमिलरली यहाँ पर भी हमें क्या करना है, परपेंडिकुलर बनाना है। और उसकी जो प्रोसेस है इसके लिए जो पॉइंट है वहाँ से हम यहाँ पर आर्क बना रहे हैं, जिससे हमें क्या होगा, यहाँ पर ये दोनों साइड में ये चार पॉइंट आ गए। अब सिमिलरली हमें जो दूसरा एलिवेशन है, साइड एलिवेशन, उसके लिए नीचे की साइड से जो स्क्वायर हमने बनाया हुआ है, प्लान बनाया हुआ है, वहाँ तक का डिस्टेंस लेकर आर्क बनाना है, जिससे हमें उसका साइड जो व्यू है वो जो परफेक्शन के साथ उसका जो डिस्टेंस है वो मिलना चाहिए। और इसीलिए हम वहाँ से ऊपर के पॉइंट से लेके जो साइड का एंगल है उस एंगल से आर्क बनाते हैं और यही आर्क हमें सही डिस्टेंस देता है। अब जो पॉइंट्स आए हुए हैं वो पॉइंट्स पे राउंडर रखते हुए हमें ऊपर की तरफ आर्क बनाने हैं, जिससे हमें परपेंडिकुलर हमारे मिल जाएंगे। अब ये आए हुए जो पॉइंट्स है ये सभी पॉइंट्स को हमें जोड़ना है। दोस्तों, अगर आपको ये video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, video को लाइक कर दीजिए और आप कमेंट करना मत भूलिएगा। अब राउंडर में उसका जो हाइट है, हाइट का डिस्टेंस हमें लेना है सिक्स सेंटीमीटर और वो जो पॉइंट है हमने जहाँ पर परपेंडिकुलर बनाए हुए हैं वहाँ पर रखते हुए हमें ऊपर की तरफ आर्क बनाने हैं, ऊपर वो लाइंस को हमें जोड़ना है।
अब यहाँ पर डायग्राम हमारा तैयार हो गया। अब हर कॉर्नर्स को प्रॉपरली हमें नेमिंग करना है, जिससे हमेशा की तरह जो मैं कहता हूँ अपना डायग्राम का जो प्रेजेंटेशन है वो ज़्यादा अच्छे से होने के लिए ये नेमिंग प्रॉपरली करना बहुत ज़रूरी है। अब जो अलग-अलग एलिवेशंस है उन एलिवेशंस को भी अच्छे से हमें नाम देना है, जैसे कि अभी प्लान, फिर front elevation, then side elevation. इस तरह हमारा ये भी डायग्राम तैयार हो गया। अब मिलते हैं अगले वीडियो में।